ओबीसी महासभा के एसा आयोजन में मंच पर बेठे हुए आप सभी समानित अधितिगर्ड और इस सभागार में मौझूद आप सभी लोगों को मेरा कांतिकारी जै भीम, जै मंडल, जै सम्विधान है एंकल आप जन्दाबाद सबसे पहले बेठे महासभा के उन तमाम साथियों का उत्साहवर्धन करना चाहता हूँ जिन्होंने देश की राजधानी दिल्ले में इतना बड़ाई जल्सा किया और देश भर के तमाम लोगों को इकठा करके आज ये आयोजन किया है उन सभी का अभार क्योंकि इस देश में आज भी एक बात बोली जाती है देश के कोने कोने में कि जिस दिन OBC जाग जाए उस दिन देश बदर जाएगा मुझे लग रहा है कि इस तरह के आयोजन और इस तरह के तमाम खेमे के लोगों को एक साथ बिठा कर एक संदेश तो दिया जा रहा है कि सोया अब तो कोई नहीं है जाग तो सब गए है अब बदलाव भारत का बहुत दूर नहीं है मैं उस उम्मीद से इस कारिकम के आयोजकों को बढ़ाए देखा और ये बात इसलिए भी गौर तलब है कि एस मुल्क की आधी से जादा आबादी जिसे एक पहचान के नीचे संगटित हो करके एस मुल्क को बनाने और बचाने की लड़ाई लड़ने का माद्दा रखती है उन किसान कामगार कमेरा महनतकश आवाम के बीच ये जितनी OBC में आने वाली जातियां हैं ये सब वो लोग हैं जिनोंने अपने हाथ से श्रम करके इस दुनिया को रहने लायत बनाया है तो ये दुनिया बरबाद हो रही हो तो बचाने वाले भी आपी है और इसलिए मैं इस उम्मीद के साथ अपने उन तमाम नायकों और मंच पर बेटे हुए तमाम वरिष्ट लोग जो बोल कर चले गए आभी हैं उन सब को जब सुनता हूँ तो बतार नागरिक मुझे एक गर्व होता है खम्मत मिलती है कि आज हम जैसे तमाम नौजवान जब इस मुल्क के तानाशाहों के आँख में आँख डाल करके हख हुकुक की बात बेखौफ हो करके बोल पा रहे हैं तो उन तमाम लोगों का संघर शामिल है जिनोंने हमें यह जगम हिया कराई है अगर यह न लड़े होते तो शायद हमें यह मौका न मिल पाता है उन में से कुछ तस्वीरें इस पोश्टर पर हैं कुछ लोग अभी हाले में गुजरे समाजवाद के समाजवादी अंदोलन के तमाम नेताओं में से शुमार माननी नेता जी मुलायम सिंग यादो जी और शर्द यादो जी इन दोनों की स्मृतियों को भी याद करते हुए मैं ये बात कह रहा हूँ कि अभी तमाम विरासत के लोग अभी हमारे बीच हैं जिनोंने जाने कितनी लाठियां खाई जाने कितने अंदोलन किये संघर्ष किये आप सबने जो लड़ाई लड़ी हमें वो विरासत में मिली है तो हिम्मद भी हमें वो विरासत में मिली है और इस लड़ाई को आगे बढ़ाएंगे इसका भरुसा और वादा हमें इस अंदोलिम से करना और मुझे खुशी है सीमा कुश्वाहा जी ने जब बोला तो इस बड़ी एका में जो चीजे ज़्यादा ध्यान देने वाली हैं उसकी तरफ आपको इशारा कर दिया है बिना महिलाओं की लड़ाई के हम जब सावित्री भाई पूले और फातिमा शेक को याद कर रहे हैं हम महत्मा जोतिबा पूले को याद कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि उन्हें याद करने की इमानदारी भी ये कहती है कि सभागार में महिलाओं की बराबर किसंग्या होनी चाहिए वरना हमें फिर से इस पे होमवर्ट करना होता इसलिए मैं उसको साथ देते हुए और हमारे बिहार के मंत्री जी हैं और अलियनवर्शाब जिस एक दूसरे पहलू को रख करके गए कि ये OBC एकता भी तब तक मुकमल नहीं है जब तक इसमें किसान, कामगार, कमेरा जातियों में पसमानदा का जिक्र पूरी ताकत से नहों इसलिए मैं उनकी विबात का समर्थन करते हुए तब इसे OBC में किक्ता को मुकमल मानता और फिर दो-तीन मुद्दे क्योंकि वक्त बहुत हो गया है हम लोग तो वैसे भी बहुत कुछ बोल चुके हैं और बोलेंगे इस मंच पर जितने भी पूर्व के वक्ता थे उनकी बातों का समर्थन करते हुए ये OBC एकता इसलिए भी जरूरी है और इस मुल्क में OBC लोगों आपको भी घर घर जा करके ये बात कहना जरूरी है कि ये OBC महासभा ने जो काम शुरू किया है इसके पहले तमाम लोगों ने ये लड़ाई लड़ी है और सबसे पुराने पहले चले जाईए उन तमाम जातियों के बीच तथागत बुद्ध से ले करके कबीर रैदास पल्टू दादू भीखा बुले शाब बाबा फरीद और नराण गुरू बस्वन्ना चोखा मिला इन तमाम कमेरा लोगों ने जो विरासत में बनाया उसे महत्मा जोतिबा पुले और शाहू जी ने आगे बढ़ाया और उत्तर भारत में समाजवादी आंदोलन के नेता डप्टर राम मनोर लोहिया जिस दौर में लड़ रहे थे बिहार में त्रिवेडी संग बना था और उत्तर भारत में अरजग संग इन सबने उन कमेरा लोगों को अंदविस्वास पाखंड और इन सारी चीज़ों से निकाल करके वैग्यानिक तर्कशील मनोतावाद और समाजवाद के अंदोलन के जरिये एक जुट करने का एक लंबा काम किया है इसलिए OBC किसी दोर में सोया नहीं था ना अभी सोया है वो तब भी जगा था और आज भी जगा है और आगे जगा रहेगा जवाब नमर एक अब दूसरी बात शिकायत फिर OBC से क्यों होती है कि OBC अगर जाग जाए तो ये सब बदल जाए क्योंकि जब आपकी आबादी इस मुल्क के आधी आबादी से ज़ादा है तो जम्मेदारी भी आपकी ज़ादा है ये इसलिए मैं इस पाप पर जोर देने आया हूँ अगर आपकी आबादी ज़ादा है और आपके पास मौका है तो आईए एक बड़ी एका बनाए और वो बड़ी एका ऐसी एका नहीं होने जहिए जैसे इस देश का मुल्क का निजाम जैसा जूट बोलता है वैसा जूट बोलकर कि हम कोई आंदोलन नहीं कर पाए जब तक गुजरात का मुक्यमंत्री होने के बाद वो राजनेता महोद है उनको जाती नहीं आदाई जब प्रधान मंत्री का चुनाव लड़ना हुआ तो मैं OBC मा का बेटा हूँ सल्फ मेड OBC है वो असल में अगर ओरिजिनल OBC होते वो विरासत में वो दर्द पाए होते वो जोखे मुठाए होते तो इतने साल प्रधान मंत्री रहने के बाद एक बार मंडल कमिशन का नाम लिये होते अगर नहीं लिये तो तुम फेक OBC हो ये बात वन कहने आए और आप से भी शिकायत OBC मासवा के लोगों इसमें मंडल की तस्विर नहीं है बीपी मंडल की तस्विर इसमें होनी चाहिए क्योंकि डॉक्टर भीमराव अंबिटकर के बाद उस सक्ष ने इन बिखरी हुई 3743 जातियों को एक पहचान दिया OBC और आज चुनाव जीतने के लिए प्रधान मंत्री से लेकर कैबिनेट मंत्री तो को भी बताना पढ़ रहा है कि हम OBC हैं तो ये अपनी ताकत को पहचानिए और अपनी विरासत से जुड़िए आधा काम यहीं हो जाएगा और इसलिए कह रहा हूं मंडल का नाम लेने क्यों जरूरी है इस मुल्क के निजाम को आप कहते हो कि OBC है तो मंडल की बात इसलिए हम कर रहे है हमारे अतिती महोदे बोल कर गए बाबा साब ने जब स्तीफा दिया तो हिंदू कोट बिल के बाद OBC कमिशन न गठित किये जाने का एक बात कह कर के गए थे अफसोस इस मुल्क के OBC घरों में बाबा साब भी देर से पहुँचे हैं लेकिन अब पहुँच रहे हैं और इसमें OBC महासभात्य से तमाम संगठनों की जब गए और उस मंडल की जितने अनुशंसाएं बची हैं वो हमारी लडाई का हिस्ता होना चाहिए 27% आरक्षण तो दबाव में दिया गया था मंडल कमिशन के अनुशंसा कह रही है 52% आबादी को 52% रिजर्विशन बिलना चाहिए ये सबसे बड़ा सवाल था ये जेश का OBC प्रधान मंत्री अगर वाकई OBC है तो पहली गोशना ये करे कि मंडल कमिशन की केवल दो शिफार्षन लागू है आज की डेट से इस मुल्क में 52% और 52% क्यों भई ये तो 1931 की जंगर्णा और 1977 और 80 में रिपोर्ट 1991 में लागू 2021 में 2000 जो जंगर्णा होनी थी कम से कम 2023 में सबसे पहले जाती जंगर्णा करके गिनो कि हमारी आबादी कितनी है और जितनी आबादी है फिर उतने आरक्षन की घोश्रा करो तब हम मानेंगे कि तुम OBC हो वरना फेक OBC रहोगे इसलिए केवल ये बात में जोड देखर कि कहने वालाओं कि हम लोगों के बीच जाएंगे तो ये मुद्दा कैसे समझाएंगे क्योंकि फिल वाल ये कारिकर्म कंविंच को कंविंच करने का हो रहा है हम सब जागरुख लोग है तो मंधल कमिशन के अन्संचा में प्राइवेट सेक्TER में रेजर्वेशन प्रमोशन में रेजर्वेशन प्रमोशन में रिजर्वेशन नहीं है तो इस मुल्क के 99% परसेंट प्रोफेसर 99.99% जज इंजेनियर, वकील, डॉक्टर आज भी 3% लोगों की कबजे में है इसलिए हम कह रहे हैं प्रमोशन में रिजर्वेशन प्राइवेट सेक्टर में रिजर्वेशन और जितनी आबादी है उतना रिजर्वेशन दोगे तब मानकर चलिए कि OBC कैसी लड़ाई आगे बढ़ेगी तो जाती जंगरना और मंदल कमिशन के सिफारिश लागू करना और आखरी बात ये कोलेजियम सिस्टम जज बने बैटे हैं मैं एक बात कह रहा हूँ मुझे एक किस्सा याद आ रहा है दो मिनट में बात खतम करूँगा 1986 का वक्त था मातमा जोतिवाफ फुले हंटर कमिशन के सामने वो बात हो रही थी किसानों की दशा क्या है तो उन्होंने पहले बार ये किया कि किसानों का चोला पहना एक फटा पुराना कुरता एक बहुत मेला सा कंबल और ऐसे ही चले गए गेट से घुसने नहीं दिया उन्होंने का भई आप कहा आ रहे हो तो उन्होंने का कि ये किसानों का सम्मेलन हो रहा है हमें किसानों के बात कहनी है तो उन्होंने कहा कि भई आप कौन तब तक पहचान गए लोग कि अच्छा आप जोतिबा फुले हैं तब उन्होंने जाकर उस कमीशन के सामने एक बात कहीं थी ये सारे लोग जो भरे पेट और अच्छे कपड़ों में बैठे हैं इन्हें पता ही नहीं किसानों का दर्द क्य है आपको ये बताने के लिए कि किसान होता क्या है मैं इस लिबास में आया हूँ क्योंकि आपको पता ही नहीं किसान कितना दर्द सह करके वो जीवन जीरा है और ये भरे पेट वाले उनका दर्द क्या बताएंगे इस मुल्क को अगर बचाना है OBC महासभा के लोगों तो OBC OBC को तो एक जुट करना ही करना है इसके अलामा आपके पास कोई राष्ता नहीं है जब भारत बरबाद होगा संविधान बरबाद होगा तो कितनी भी बड़ी जाती की महासभा होगी एक दिन उसका भी नंबर आएगा इसलिए जाती की संविवनों से तो ये बचाव नहीं होने वाला छतरी तो एक ही बनेगी और वो OBC की बनेगी और जब आप OBC के नाम पर लोगों को एक जुट होंगे तो अपने आप आपको अपने कुछ भाई नजर आएंगे जिनने जैसे जाती के नाम पर OBC बनाकर प्रतारित किया गया वैसे इस मुल्क में इस देश के मूल निवासी आदिवासी हैं जो जल जंगल जमीन बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं अपने आप दर्द का रिष्टा आपका उनसे बनेगा इस देश के दलितों से बनेगा और 90% लोगों के एक जुटता अपने आप बन जाएगी इसलिए मैं आपको बढ़ाई देते हुए अगला कारिकम किसी दिल्ली बंबई लखनो और बोपाल में मत करियेगा अगला कारिकम किसी गाउं चोराहे पर करियेगा हम सारे लोग आएंगे और इसमें से बहुत सारे लोग चलेंगे 90% को एक करना है और इसके जिम्मेदारी ओभी सी महासभा की है और यह बात बाबु जगदेव प्रसाद और जगदेव बाबु ने क्या कहा पहले डॉप्टर लोहिया ने संसोपा ने बाधी गाठ पिछड़ा पावे सौ में साथ उस नारे को आगे बढ़ा कर जगदेव बाबु और रामसुरु वर्मा ने क्या कहा और आखरी जाते आते टिपड़ी करना जगदेव बाबु और रामसुरु वर्मा का जिक्र हो रहा है तो थोड़ा रामचरित मानस भी सामने आएगा और भाटी साथ चले गए अरसे बात समाजवादियों के बीच अतुल जी बटे हुए हैं ऐसे लोग जिनोंने अपने ऐसे ऐसे लोगों को हराया है कि वो किसान क सामगार कमेरा की आवाज क्या होती है यह यहां बढ़े हुए है और भाटी साथ चले गए मैं उनके सामने यह बात बोलना चाह रहा था वो बात यह है कि एक तरफ लेफ्ट राइट सेंटर सब में एक ही जातिका प्रवक्ता एक संग विचारत और एंकर भी उसी जातिका सवाल को गाउं गाउं ले जाना जे बरनाधन तेली कुमारा स्वपचकरात कोल कलवारा और मेली जिनयु तेहिलु धाना और पूजी अविप्रशील गुन हीना सूधन गुनगन ग्यान प्रवीना इनमें जितनी आभीर जातियों का स्वपचकरात कोल कलवारा इन सारी जात के लोगों को दो तीन चीज़ से बचा लिजिएगा पहला सामप्रदाइग दंगा कोई हिंदो मुस्लिम की लड़ाई आपकी लड़ाई नहीं है ये लड़ाई केवल और केवल अपने हथ हुकूप जल जंगल जमीन और संपत्ति की हिस्सेदारी एक परसंट लोग साड़े च परसंट पर गुजारा कर रहे हैं जाती जंगरणा का सवाल इसलिए जरूरी है कि पहचान खुल कर सामने आ जाए कि वो 10 परसंट कौन है और ये 90 परसंट कौन है ऐसलिए जाते जाते गुजारिश कोई सामप्रदाइग दंगा और मंदर मश्जित के लड़ाई इस मुल्क क कभीर साहब ने आहद की है काकर पातर जोर के मश्जित लई चनाय ताचर मुल्ला बाग दे क्या भहरा हुआ खुदा है और पातर पुजे हर मिले तो मैं पूजू पहार ताते ये चाकी भली पीस काय संसार उन्होंने कम भावना आहद की है क्या अरे जिस पुर्खे का नाम ले रहा हूँ बीसी समाज के लोगों आप से केवल एक गुजारेश जहां जहां आपके घर में धार्मिक गर्णत रखे हैं उन सब की बगल में भारत का संब्धान और मंडल कमिशन रख दीजिए अधाकान उसी समय हो जाएगा मंडल कमिशन और भारत का संब्धान अनुच च्छेदी क्यावने कहता है कि हम भारत के नागरिकों में वेग्यानिक चितना का विकास करेंगे और इस देश के टीवी मीडिया पर बैठ कर यहां बोला जा रहा है कि एक बाबा जो किस्मत बता रहा है वो चमतकार कर रहा है पूरे देश को अंदविश्वास में धखेल रहे आपके उपर जिम्मेदारी केवल अपनी जाती और अपने लोगों को बचाना नहीं है इस मुल्क को बचाना है क्योंकि इस मुल्क को हमारे पुर्फों ने बनाया है यह बरबाद कर रहे हैं आप पताईए अपने दोस्त को अमीर बनाया और कल को उसका शेयर गिर गया और और इसलिए इस देश को बेच दिया है हमारी लड़ाई साम्प्रदाइत्ता की लड़ाई नहीं है हमारी लड़ाई पाखंड की लड़ाई नहीं है अंदविश्वास की लड़ाई नहीं है घर-घर मंडल कमीशन की रिपोर्ट पहुंचाईए घर-घर भारत का संविधान पह संविधान और इस महासवा में जाते जाते केवल एक गुजारेश आईए इस मुल्क को एक बार रत चला था न मंडल के विरोध में कमंडल का पहचानो भाई बिहार के मंत्री बैठे हुए हैं जाती जंगर्ना की गोश्रा हुई तो विरोध में कौन आया मैं आप से सवाल अरक्षणêtes की OBC तीनों का बढ़ाया गया तो आरक्षण का विरोध कौन कर रहा है यहां आएंगे तो कहेंगे मैं OBC माँ का बेटा हूं मैं फ़कीरादमी हूं और आपके आरक्षण का विरोध ये सारे वही लोग कर रहे हैं जो आपको हिंदू बनाने आते हैं ये आपके आरक्षण के विरोधी हैं और इसलिए मैं कह रहा हूँ ये भजरंग दल विष्व हंदू परिशद युवा वाहिनी और ये सारे लोग पूरे देश में गालियां दे एक मुकदमा नहीं होगा और इस मुल्क में स्वामी प्रसाद मौर्या और सिक्षा मंत्री बिहार चंदरशेकर पर मुकदमा होगा जो बोलेगा उस पर मुकदमा होगा तो भाईयों एक बात सुनो डक्टर राम मनौर लोहिया भारत आजाद हुआ तो लोग सत्ता में बैठे और राम मनौर लोहिया नहरेट अंदोलन के लिए सड़क पर लाठी खा रहे थे उन नायकों को आपने तस्वीर में लगाया है केस मुकदमा ये आप से कभी आपकी आवाज नहीं रोग पाएगा कबीर जोतिवा फूले शाहुजी महराज डक्टर भीमराव अंबेटकर डक्टर राम मनौर लोहिया मंडल कांशी राम ये मुकदमे और जेल से डर गए होते तो आज हम उनको याद नहीं कर रहे होते आपको आखरी बात केवल गुजारेश नकारात मत्ता तो देखिए बहुत है मैं भी चाहता तो यहां आपको बहुत सारी कमिया गिना देता कि OBC में ये कमिया है अरे बहुत कमिया है फिर भी गुणजाईश इतनी है कि अगर नियूनतम सहमती पर भी ब्रिहत्तम एका बना लेंगे ये मुल्क अपने आपा बचा लेंगे इसलिए कमियों की बात मैं नहीं कर रहा और वसीम बरिल्वी का शेर पढ़के जा रहा हूँ उसी को जीने का हक है जो इस जमाने में इधर का दिखता रहे और उधर का हो जाए ऐसे लोगों को पहचानिएगा जो लिबास आपकी जाती का पहन कर आएंगे आपके OBC का पहन कर आएंगे आपके दलित का पहन कर आएंगे पसमान्दा और BJP चिंता कर रहे है पसमान्दा की एक तरफ लिंचिंग एक तरफ मस्यद पर हमला और दूसरी तरफ पसमान्दा को हक एक तरफ सारे सरकारी संपत्ती बेच दो जाती जंगरना की मांग इतनी ताकतवर हो गई कि जंगरना ही नहीं करार है अरे ये धरपोग लोग हैं थोड़ी हिम्मत और बढ़ाईए सारी मांग आपको मांग लेंगे इसलिए पहचानिये कुलहाडी में लगी लकडियों की व ने बनाई कि अहिर गडरिया कुर्मी चोर धर सारे का टंगरी तोर ये किसने गाली बनाई किसी मुसलमान ने बनाई क्या किसी दलित ने बनाई क्या किसी आदिवासी ने बनाई क्या और किसने ये विरोध किया कि बढ़ जात बत्यवला से चोट जात लत्यवला से उनके भी मेरे प्रिय कभी है तुल सिदाग लेकिन जहां गड़बड है वहां प्रिय नहीं है मैं कहूंगा कि आपने वाण बे अस्थास तापित की आपने इन जातियों के खलाब बोला है और मैं इस वाण पर कायम हूँ और जाते जाते कुलहाडी की लकडी की पहचान को अपनी पहसान से जोडेंगे उत्तर प्रदेश अभी अतुल भाई बोलेंगे तो समझ में आएगा लोगों को बदनाम किया किन जाती के लोगों का थाने में बर्चस्व है सब लूट लिया OBC का सारहक अहिर कुर्मी कोईरी ने लूट लिया इन्होंने इनका लूट लिया अरे इसलिए तो हम कहरें जाती जनगणा कड़ा दो पता चल जाएगा कितना लूट लिया कि इसमें तुम क्यों विरोध में आ जाते हो जाती जनगडना का विरोध केवल ब्रह्मन क्यों करता है भाई अगर यादवों ने कुर्मी कुरी ने ज्यादा क्योंकि पता है ज्यादा लूटा नहीं है कितने वाइस चांसलर, कितने जज, कितने वकील कितने डॉक्टर इंजिनियर अहिर कुर्मी को इरिक बन गए भाई आपको जो लड़ता है ना सबसे पहले उसे बधनाम किया जाता है इसलिए ताकि बाकी जातियों को कहा जाए अब उधर कुछ नहीं मिला इधर आओ तो उत्ता प्रदेश में जिन लोगों को कहा गया कि वार शरद्यादों को सुना नेता जी को सुना नेता जी उस समय के नेता जब राम मंदिर अंदोलन मंडल के विरोध में कमंडल तो उन्होंने हिचक नहीं दिखाई संबिधान पर जो खत्रा बन कर आये थे उन तमाम आतताईयों पर गोली चलवाई थी इसलिए हम उनके वि बहने करके समपरद्याइक्ता के खिलाब और आदिवासी इलाके में जितने लोग हैं यहीं आनंदराई जी आये हुए हैं और मद्वीयपःदेष की ओव्ण सीसे आत्यों आपको तौ अच्छे से पता हैं वहां कितने त्यू पर सोशन हो रहा है आदिवासी पर सोशन हो रहा, दलितों पर सोशन हो रहा, सारा सोशन हम सहें और भावना आहद भी हम न करें, साहब तयारी कर लो, अब हम तयार होकर आए हैं, बिरसा भूले अंबेटर तेरियार के वारिस, जितना भावना आहद गुलाम गीरी ने नहीं किया, जितनी भावना आहत एनिलेशन आफ काष्ट में बाबा साहब ने नहीं किया उसकी आधी भी भावना अगर हम आहत कर दिये तो ये मुल्क 90% कमेरा लोगों का बन जाएगा इसलिए शर्द यादों को याद करती हुए कह रहा हूँ अब हमें नाक छोटी करनी होगी और दल बढ़ा करना होगा हम सब की नाके लंबी हो गई अगर कटेगी तो किसी की नाक नहीं बचेगी इसलिए आईए दिल बढ़ा करें जिसकी संख्या जादा है दो कदम पीछे आ जाए और जो हमसे पीछे रह गया उसको कंदे पर बिठा कर आगे ले जाएं कोई हमारी एकता नहीं तोड़ एसलिए जाते जाते गुजारेश अब इस OBC महासवा का संभिलन गाउं गाउं हो हम हर जगह साथ में खड़े रहेंगे और फिर एक संभिलन कराईएगा OBC महासवा आदिवासी संगठन और दलित संगठनों को मिला कर कराईएगा 90% लोगों का संगठन मिलकर लड़ेंगे म मुलक हमारे पुर्खों ने बनाया हम उसे बचाएंगे ताकि आने वाली पिढ़ियां हमें नलायक न समझे आप में मुझे बोलने का मोका दिया बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रिया